नमस्कार, मैं एस्ट्रोलॉजर और टैरो कार्ड रीडर नीलम। जिस तरह ग्रहों का अच्छा और बुरा असर हमारे जीवन पर पड़ता है, उसी तरह ग्रहों की चाल जब परिवर्तित होती है तो उनका प्रभाव भी हमारे जीवन में तुरंत पड़ने लग जाता है। जिस तरह हर ग्रह राशि परिवर्तन करता है, उसी प्रकार राहु और केतु भी तारामंडल में राशि परिवर्तन करते हैं और इनका राशि परिवर्तन आम जनमानस पर बहुत ज़्यादा प्रभाव डालता है, क्योंकि राहु और केतु एक ऐसे प्लेनेट हैं जो आपके जीवन में अड़चने, मुश्किलें और कठिनाइयाँ लेकर आते हैं। कठिनाइयों से ही व्यक्ति जो है अपने जीवन में आगे बढ़ता है और सबक सीखता है। राहु और केतु का राशि परिवर्तन 12 अप्रैल को ग्यारह बजकर अठारह मिनट पर हो रहा है। ये राशि परिवर्तन मेष और तुला राशि में होने वाला है। राहु महाराज जहां वृषभ राशि से निकलकर मेष राशि में गोचर करेंगे, वहीं केतु महाराज जो है वो वृश्चिक राशि से निकलकर तुला राशि में गोचर करेंगे। नॉर्थ पोल और साउथ पोल इसे इंग्लिश की भाषा में कहा जाता है और इन दोनों ग्रहों, इन दोनों छाया ग्रहों का प्रभाव बहुत ज़्यादा हमारे हॉरोस्कोप में होता है। जब कभी भी आपको स्वास्थ्य संबंधित परेशानियां आ रही हैं या रोग का कारक जो ग्रह होते हैं वो ज़्यादातर राहु और केतु ही होते हैं, जिनके कारण हमें बहुत सी अड़चने और बहुत सारी भयंकर बीमारियां भी लगती हैं। तो जब जब इनका राशि परिवर्तन होता है, उनका राशियों पर क्या प्रभाव पड़ता है, लोगों पर क्या प्रभाव पड़ता है, उसके बारे में हम आपको विस्तार से जानकारी दे रहे हैं अपने इस वीडियो में। और इस बार बताते हैं कि इन राशि परिवर्तन का 12 राशियों पर क्या-क्या प्रभाव पड़ेगा और किस किस सावधानियां आप अगर अपने जीवन को अच्छा बेहतर बनाना चाहते हैं तो बरतें, तो जिसके लिए आप ये राशि परिवर्तन का अच्छा लाभ भी उठा सकते हैं। और जिस राशि के बारे में आज हम मैं आपको बताने वाली हूँ वो है तुला राशि वालों के लिए। तुला राशि वालों के लिए किस तरह का ये राशि परिवर्तन रहेगा, क्योंकि वृषभ राशि से राहु महाराज निकलकर मेष राशि में प्रवेश करेंगे और वृश्चिक राशि से केतु महाराज निकलकर तुला राशि में प्रवेश करेंगे। तो ये राशि परिवर्तन स्पेसिफिक जो तुला राशि है उनके लिए किस तरह का प्रभाव लेकर आएगा, आइए जानते हैं। जैसे कि आप लोग देख रहे हैं कि तुला राशि में केतु महाराज का गोचर हो रहा है और इनके जिन लोगों की तुला राशि है या तुला लग्न है उनके लगन में ही केतु महाराज जो है वो गोचर करने लग जाएंगे और राहु महाराज सीधा सप्तम भाव में प्रवेश कर जाएंगे। जब भी केतु महाराज लगन में आते हैं, लगन आपका शरीर, आपका स्वयं, आपका मान सम्मान, आपका स्वभाव, आपका नेचर, आपकी पर्सनैलिटी कैसी है वो बताता है।
तो जिस तरह से तुला राशि, क्योंकि शुक्र की राशि है, शुक्र की राशि वालों के का जो स्वभाव होता है वो बहुत ज़्यादा मिलनसार होता है, बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव नेचर के होते हैं, बहुत ज़्यादा जो है उनका जो बिहेवियर होता है, जो नेचर होता है, वो लोगों को पसंद आने वाला होता है। साज सज सजावट से रहना, साज सज्जा से रहना और बहुत ज़्यादा प्रोवोकेटिव होना या बहुत ज़्यादा बातूनी होना, इस तरह की नेचर उनकी होती है। लेकिन तुला राशि वालों के लिए इस में केतु का जब प्रवेश हो जाएगा, केतु महाराज जब उनके लगन में आ जाएंगे तो ये किस तरह का असर उनके लिए देगा, आइए जानते हैं। क्योंकि केतु महाराज जो हैं वो थोड़े से डिस्ट्रैक्शन के ग्रह हैं, कटाव का ग्रह है, उदास रहने वाला ग्रह है, छाया ग्रह माना जाता है इनका, इन्हें। तो दुख का जो कारक ग्रह अगर हम किसी ग्रह को माने तो वो केतु महाराज भी होते हैं, दुख भी देते हैं, वो कष्ट भी देते हैं, परेशानियां भी देते हैं। और आपकी जो इंट्रैक्शन है उसमें जो भी ब्लॉकेजेस आती हैं, जो भी रुकावटें आती हैं, वो केतु महाराज के कारण ही आती हैं। तो इनका लगन में गोचर करना आपकी पर्सनैलिटी में कहीं ना कहीं दिक्कत लेकर आएगा। हो सकता है कि स्वास्थ्य संबंधित कुछ परेशानियां हो, सर से संबंधित कुछ परेशानियां शुरू हो सकती हैं आपको। इस ग्रह गोचर के साथ मस्तिष्क से संबंधित कुछ दिक्कतें भी आने की स्थिति बन रही है। केतु महाराज जब लगन में गोचर करेंगे तो लगन में जब केतु की प्लेसमेंट होती है तो लगन का जो कारक ग्रह है, यानी कि अगर हम इसे कालपुरुष की कुंडली मानकर चलें और इसे एक नंबर मानकर चलें तो यहाँ पर सूर्य भगवान का भी आधिपत्य माना जाता है। तो सूर्य की स्थिति यहाँ पर बहुत उम्दा हो जाती है। केतु जब लगन में होता है तो ऐसे व्यक्ति जो है वो बहुत ज़्यादा अपने परिवार के साथ जुड़े हुए होते हैं, अपने पिता के साथ उनका लगाव बहुत ज़्यादा होता है। मान सम्मान से जुड़े ऐसे लोगों का कंसर्न बहुत ज़्यादा होता है। तो ये ऐसे लोग जो हैं कभी।